मैं रफिक कामदार, हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है कोरोना वाइरस के चलते पूरे महारास्टर में लॉकडाउन हो चुका है सभी जीलों की सीमाई सील कर दी गई है हम खड़ें अब राइगण जीले की सीमा पर जहां पर एक बहुत बड़ी आबादी है ठाकूर पाड़ा नाम से स्थानीय लोगों के अनुसार इसमें तकरीबद 8000 लोग हैं 8000 मकान हैं यहां पर 8000 मकान में 8000 परिवार रहते हैं रोजाना कमाना और रोजाना खाना दिहाडी बेसेस के ओपर कमा करके अपना परिवार अपना गुजरान करने वाले लोग यहाँ पर रहते हैं पिछले तीन से चार दिनों से इस पूरी आबादी को लॉकडाउन का बड़ा भयंकर रूप से सामना करना पड़ रहा है यहाँ पर कुछ दुकाने हैं जो रिटेल की चीजे वाजिब दामों में बेच रही हैं लेकिन बाखी के दुकान दार जो है वो जम करके काला बाजारी कर रहे हैं दो अंडों के लिए 15 रूपई लिए जा रहे हैं चीजों के भाव बढ़ाया जा रहे हैं खास करके गुटका और सिग्रेट की काला बाजारी जम कर की जा रहे हैं करे प्रेशानिया हैं क्या तकलीप हैं हम बात करेंगे ठाक और बढ़ा के बहुत सारे लोग हमारे साथ में यहां महजूत हैं यह शुरूबात करते महिलाईं से यह पूरा मामला है क्या परेशानियां क्या दिक्केति हो ही यहां की आबादी 80% डेली कमा कर खाने वाले लोगों की और यहां की बस्ती जो है सर वो बहुत सर गरीबी एरिया है तो इस वज़े से सर जितने भी कमाने वाले उनको बहुत परिशानी जहलने के लिए पड़ रही है यहां पर जो भाजी के दाम है सर वो 100 रुपे अगर शाड़ रुपे 6 रुपे कीलो अगर सर टमाटर मिलेगा तो फिर इंसन खाएगा तो खाएगा और अगर सर जो राशन पानी अगर भी अगर कॉस्टी मिलेगा तो सर इंसान कहां पर जाएगा सुबा से कामा कर शाम को खाने वाला इंसान अगर शाम का पैसा खतम हो जाए को दूसरे दिन कहां से लेकर आप वो भी तो समझना चाहिए तो इस वाज और सगंधें इलेक्रिसीटी का बहुत परिशानी है तो को यहां पर पानी का प्रब्लम हो रहा है यहां पर पानी की परेशान यह है इसलिए साहता होगी जितना मदद करने का होगा सर अब प्लीज हमारे लिए इतना कोपरेट कीजिए क्या मताएंगी आप आप क्या कहना चाहेंगी मैं कहना चाहती हूँ यहां पर पानी से बहुत तकलीव है और पानी लेने के लिए कम से कम दो-तिन किलो मीटर दूर जाना पड़ता है और वो भी पानी लेने के लिए जा रहे है तो पुलीस वाले उनको डंडे से मार रहे है और जो राशन लेने के लिए जा रहा है सबजी वाले यहां से जा रहे है सबजी लेने के लिए तो उनको भी डंडे से मारा जा रहा है यहां चोटे बच्चों को दूद की सुईदा की जाए, पीने के लिए पानी की सुईदा की जाए और लाइट पूरा दिन 4-5 गंटा लाइट नहीं रहती है, रात को 12 बजे लाइट जाती है और सबजी के लिए है खास करके व्यवस्ता की जाए, ताकि हम कमदामों में सबजी लेकर घर में पका के दाल चावल तो खा सकते है अच्छा एक बात बताईए मुझे, जैसे आप लोगों ने ये तमाम मकामी लोगों ने मुझे बताया, 8000 मकान है इस ठाकुर पाड़ा के अंदर तो यहाँ पर जितने भी ये लोग रहते हैं, क्या काम दंदा करते हैं, बहुत सारे रिक्षा चलाने वाले हैं तो उनके अलावा ऐसे कौन से लोग है, अलग-अलग काम करने वाले और उनके कमाने का सिस्टम कैसा है, रोजाना कमाते हैं, महावारी कमाते हैं, हफ्तावारी कमाते हैं, कैसा कमाते हैं जो रिक्षा चलाते हैं उनके सब के रिक्षे बन पड़े हैं तो पबली कहां से है ना घर खर्चा चलागी एक जना कमाने वाला घर में पांच जने खाने वाले किसी के चार बच्चे हैं किसी के पांच बच्चे हैं उनको तो खाना खिलाना पड़ेगा बाहर रिक्षे वाले ते मौोटर साइकल को नहीं जाने दे रहे हैं तो इंसान्त बाहरा से सामान कैसे लाएगा अपने बच्चों को कैसे खिलाएगा अपने बच्चों को कैसे पालेगा अब कब से डिवी ए dr wherein मेरे मेरा बच चोड़ा लड़का भी था तुसरा बड़ा लड़का था पुलीस वाले ने लड़के को मारा पाने अनौप सब र文 पानी न को सिस्टम चल रहा है और आगे भी काफी दिनों तक चलने वाला है तो यह गुजरेबी दिन कैसे गुज़ारे आपने रिच्छा चलाने मिली कमाई करने मिली देखो मेरे पास जो पैसे थे पांच से जाए और मैंने खर्चा कर चुका हम आज तक अभी मेरे पास में कल के लिए घर खार किए लड़के मेरे और तो घर किराया पे भारा देना शब देना इसके अंदर ज्यादा रोज कमाने रोज खाने वाले है जो अपना प्यूप्या काम करते हैं, रिक्षा चलाते हैं, दुकानों में काम करते हैं, बिगारी काम करते हैं, जिनको 500 प्या दिहाडी है रोज की, वो काम करके यहां पर लागे से शाम को छोड़ी दुकानों से राशन बरके अपना पकाते खाते, मेरे साथ में रहने वाले स कई विगारी यहां पर है जो शाम को कमा के लागे फिर खाते पीते अपना जो फिर सुबा खतम हो जाता है इन लोग कहां जाए क्या करेंगे तहां से लाएंगे अई मेरा एक लड़का ऐसी विगारी है वो यहां पर यह बता तो आला बगश किदर है इदर आ कि यह लड़का यह पलंबरा काम करता है यहां पूरे ठाकुर पाढ़े के अंदर लेकिन इसका काम निए इसकी मां इसके पीचे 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 फिर रही है बेटा मेरा कहीं चले तो नहीं जाएंगा कुछ तक गलत काम तो नहीं करेंगा क्योंकि पैसा नी घर के नदर खाने करेगी उसलिए उसलिए परेशान ने मेरे लुटेगा क्या करेगा पैसा कहां से लाएगा बढ़ यहां पर जो खाने पीनी की सुगदा है यहां पर सरकार भी वह बता रिये कि हम पुदे रहें घरों पर पहुंचा रहें लेकिन हमारी यहां तो पानि लेने jahां हमारी खुद की काड की मार के भेज़ रहा हाँ कि ब्रक्षाध हैं कि अन पूरे मुम्राक वाउसा के काफी पुराने रिक्षा चालक हैं रिक्षा मालक भी है ठाकूर पाड़ा में भी आ और काम करने वाले कौन से अलग-अलग के लोग रहते हैं और आज की तारीक में उनके क्या हलात है मुम्रा को सगा जितना गरीब तपका है तो दिहाडी मजदूर होगा रहा है मुम्रा में किराय महेंगे होने के विए सब इस तरोफा यहाँ पर 100% जो है दिहाडी मजदूर है रोज कमाना रोज खाना डिली बेसिक्स पर रहा है अच्छा अब इनका जब तक चलता है चला अब जब से के ए मुनिच तरिक भिश तरीक से जो लोगडाउन किया है तो थोड़ी बहुत झो कमाई थी या गाडी की शेफ वगर एंके जो पॉलिस आने नहीं दे रही है और नहीं यहां से जो लोग पानी लेने जा रहे हैं उनको जाने नहीं दोनों तरफ से परिशानी है आज मैंने एक बच के आट मिनट पर यहां के एंपी सिरीकान जी शिंदे से बात किया तो उन्होंने बोला कि आप अभी फोन कर मुझे इत मैं आपका आश्वासन देता हूं कि मैं आपके यहां पर सुधार कर दूँगा कुछ फैसिलिटी करा दूँगा पानी वहनी के सहुलत है और सीनियर से बात करूँगा कि आपके लोग पानी वहनी डालने जा सके लेकिन अभी तक तो उसका कोई असर देखने में नहीं मिल त यह दोनों के बीच में कम से हम आदा किलोमीटर का डिस्टंस है वह आदा किलोमीटर तै करके दैसर गाउं से भी सबसी खरीच सकते लेकिन दैसर गाउं में एंट्री नहीं दे रहे लोग ठाकुर पड़े के रोड के उपर बेरिकेट लगा के बन करते हैं यह डिस्टिक की अन्याई हो रहा है अच्छा यह हालात ऐसे दियाडी लोग है कमाने वाले खाने की भी अब मतलब लाले पड़ गए हैं घरों में चूले नहीं जल रहे हैं तो सरकारी सुवीदा तो जब आईगी तब आईगी तो एंजियों एंजियों जो है इस फिल्ड में काम करने वाले हैं जो घरों को घरों में लोगों कोखाना पहुंचा रही है ऐसे इनजियों से मुम्रा कोशा के या डूसरे हो के सब इंजियों को क्या अपील करेंगा मैं तो पिल करण हो कि इसां ऊपर रिक्वेस्ट करूं गा कि एक मर्था बहल इंट्रस यहां बेजाओ सर्वे करो और उसके बाद में यहां पर लोगों के खाले पीने का इन्तिसाम करते हैं। पानी बिल्कुल ज़रूरी पानी के बीना इंसान जी नहीं सकते हैं। पानी तो पहले से सहे खाना पीना भी कलता रहता है। और सब में बड़ी मसला ही है कि कुछ लोगों के पास अगर एफोर्ट कर सकते हैं उनके लिए रास्ता खोलो ताके वो सामने से खड़ी लरी कर से अधाना पाजरी सुरू कहां से होता है अधाना पार्केट से सुरू होता है आज मार्केट मिर्ची 90 रुपए मार्केट में मिर्ची है सब्सक्राइब के अगर से बेचेंगे आपको महिंगा मिल रहा है अच्छा वहां पे वाव बढ़ गए दूसरी बात क्या है अधाना पार्केट में जूपए लाने ले जाने का दूगना हो गया इसलिए आप भी बस लब जादा भाव बढ़ा घर के परीछ रही है और यहाँ प्रास के बुलिस पकड़े चाह डंडा भी मार रही है ना या औरत को सोच रही ना मौर्द को सोच रही है इतना बड़ा पुलिस को हो गया है तो यहाँ पर क्या करेगा पबलिक हम लों घर से बेचेंगे इसको पहलती कोरोना वाइरस की महामारी और उसके दर्मियान लगावा सरकार की तरफ से लोगों पर लॉक्ट हो क्या असरात है इसके क्या परिस्जीतिया पैदा हो रही है गरीब तब का अ हमने आज तक पहुंचाई है इस खबर के साथ साथ हम मदद करने वाले तमाम एंजियोत सामाजिक संस्ताओं और लोगों से यह अपील कर रहे है कि ऐसी उन आबादियों तक जहां पर बिलो पॉवरिटी लाइन यानि गरीब तबके के लोग रह रहे है दीहाडी पर काम करक हैं अपने हाथों पर अपना पेड़ भरते हैं ऐसी जगाओं को ढूंडे और इन जगाओं पर खास करके मदद पहुंचाए तो यह थी आज की हमारी ठाकुर पाड़ा की लॉकडाउन और कोरोना वाइरस महमारी के बीच में क्या हलात है वो दिखाने वाली खबर जल्दी ह कर दो कर दो कर दो कर दो...